समराट अशोक एक ऐसा नाम जो इतिहास में गूंचता है। उन्होंने पूरे दिल से बौध धर्म अपना लिया। उन्होंने अपना जीवन बुद्ध के संदेश को फैलाने के लिए समर्पित कर दिया। उनका प्रभाव सीमाओं से परे गया। वो अहिंसा के प्रतीक बन गए। वो मानवता के सचे नेता बन गए। अशोक के शान्ती के दूद बनने से पहले वो एक निडर युद्धा थे। उन्होंने विजय प्राप्त करके अपने सामराज्य का विस्तार किया। कलिंग युद्ध ऐसी ही एक विजय थी। लेकिन इस युद्ध ने सब कुछ बदल दिया। कलिंग का युद्ध बहुत ही क्रूर था। इसने बहुत दुहक दिये। युद्ध के मैदान का दृष्य देखकर अशोक का हरदय दहल गया। उन्होंने उस विनाश को देखा जो उन्होंने किया था। वो पच्चतावे से भर गये। इस अनुभव ने उन्हें बदल दिया। उन्होंने हिंसा को त्याग दिया। उन्होंने शान्ती के मार्ग को अपनाया। यह उनके जीवन का एक महत्वपूर्ण मोर था। उन्होंने बुद्ध की शिक्षाओं की ओर रुख किया। उन्होंने करुणा और अहिंसा में सांत बना पाई। कलिंग युद्ध हालांकि दुखत था एक प्रेरणा बन गया। इसने अशोक को एक धार्मिक मार की ओर अग्रसर किया। बौध धर्म अपनाने के बाद अशोक ने इसका संदेश फैलाना अपना मिशन बना लिया। उन्होंने अपने पूरे सामराज्य में स्तंभ बनवाए। उनके शिलालेखों से युक्त ये स्तंभ उनके नए धर्म के प्रतीक बन गये। इन के लिए दिशानिरदेश थे। उन्होंने लोगों को दयालू और करुणावान बनने के लिए प्रोथसाहित किया। उन्होंने उनसे एक दूसरे के साथ और प्रकृति के साथ सद्भाव में रहने का अग्रह किया। अपने शिलालेखों के माध्यम से अशोक अपने लोगो भाग चार एक विरासत का निर्मान स्तूप और विहार बौध धर्म के प्रती अशोक का संरक्षन अध्वितिय था उन्होंने अपने पूरे सामराज्य में कई स्तूप और विहार बनवाए ये भव्य संरचनाएं सीखने और ध्यान के केंद्र बन गई उन्होंने ऐसे स्थान के रूप में कार्य किया जहां लोग बुद्ध की शिक्षाओं का अध्यान और अभ्यास करने के लिए एकत्रित हो सकते थे अपने विशाल गुंभदों वाले स्तूप बुद्ध के ज्यान का प्रतीक थे विहार अपने शांत वातावरण के साथ आध्यात्मिक विकास के ल बुद्ध धर्म के प्रती अशोग की प्रतिबधता की निरंतर याद दिलाती हैं वे भारत के सांस्कृतिक परिद्रिश्य का अभिन्न अंग बन गए वे आज भी विस्मय और शद्धा को प्रेरित करते हैं भाग पांच तीसरी बौध संगीती संग को एक जुट करना अशोग का शासनकाल बौध धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण अवधी थी उनके समय में ही तीसरी बौध संगीती का आयोजन किया गया था यह संगीती उनकी राजधानी पाटले पुत्र में आयोजित की गई थ इस परिशद ने पूरे सामराज्य के बौध भिक्षूओं और विद्वानों को एक साथ लाया इसका उद्देश्य बुध की शिक्षाओं की व्याख्याओं में अंतर को दूर करना था इसने संग बौध मठवासी समुदाय की एकता और अखंडता को सुनिश्चित किया त भाग 6. अशोक की स्थाई विरासत, शान्ती और करुणा का प्रकाश, स्तंभ समराट अशोक का शासनकाल भारत के लिए स्वर्ण युक था, उन्हें एक बुधिमान और दयालु शासक के रूप में याद किया जाता है उन्होंने इतिहास पर एक अमिट छाप छोड़ी, बौध धर्म अपनाने से उनका काया कल्प हो गया बदले में उन्होंने अपने सामराज्य और उसके बाहर भी काया पलट कर दिया अशोक की विरासत केवल इतिहास की किताबों तक ही सीमित नहीं है शांती और अहिंसा का उनका संदेश आज भी गूंचता है स्तंभों और चटानों पर खुदे उनके शिला लेक आज भी बुलंद है वे हमें करुणा की शक्ति की याद दिलाते हैं अशोक की कहानी हमें शांती का रास्ता चुनने के लिए प्रेरित करती है उन्होंने हमें दिखाया की असली ताकत करुणा में है उनका जीवन दुनिया के लिए एक कालातीत संदेश है प्रेम, शांती और समझ का संदेश एक ऐसा संदेश जो आज के समय में पहले से कहीं अधिक प्रासंगिक है